यो फ्रेंस मैं डॉक्टर दीप्टी जैन गानेकलोजिस्ट आज हम इस चीज के बारे में डिसक्स करेंगे कि प्रेग्निंसी में आपको क्या चीजें नहीं खानी है किन चीजों का स्पेसेफेकली आपको डाइट में ध्यान रखना है जो चीजें आपको नहीं कंस्यूम करनी है नहीं खानी है तो सबसे पहले आता है पपीता और पाइनेपल आपको प्रेग्दिंसी के दौरान पपीता स्पेसेफिकली कच्छा पपीता बिलकुल नहीं खाना है पाइनेपल भी नहीं खाना है क्योंकि यह दोनों ही फॉलों के अंदर कुछ ऐसे एंजाइम होते हैं आपको पपीता और pineapple specifically कच्छा पपीता नहीं खाना है पहली चीज दूसरी चीज आपको कच्छा दूद कंजूम नहीं करना है आपको दूद आप ले सकती है उसमें कोई मना ही नहीं लेकिन दूद प्रॉपर ली बॉइल्ड मिल्क होना चाहिए उबला हुआ दूद या पास् प्रॉपर ली दूद नहीं पता और अगर आप बिना दूद फवल या बाहर का निकला हुआ जूस वगरा पीती है लिए जूस फिर भी आप जीज सकती लेकिन आपका जूद निकला हुआ फ्रेश जूसे लेकिन फ्रॉपर ली दूद नहीं हुए उनका जूसे तो उसमें इन्फेक्शिन का जो रिस्क होता है वे काफी हाई रहता है तो उस चीज़ को आप ना ले आप घर में अपने फवल लाके उन्हें प्रपरली धोके उनका जूस निकाल के कर सकते हैं प्रिगनेंसी के दौरान हम बहुत जादा मिर्च मसाले वाला और ऑईली खाने के लिए भी मना करते हैं क्योंकि प्रिगनेंसी के दौरान और अल्रेडी गेस्ट्राइटिस एसीडिटी ग्यास की समस्या काफी ज्यादा रहती है महिलाओं को जो कि जब आप बहुत जादा मिर्च मसाले वाला स्पाइसी खाना खाते हैं तो यह समस्या बढ़ जाती है इसलिए खाने म बहुत जादा मिर्च मसाला या तेल का प्रियोग ना करें कम मिर्च मसाला कम तेलगी का खाना खाएं तो वह आपके लिए बहतर रहेगा प्रिगनेंसी के दौरा नम स्पिस्विक कहते हैं कि एक साथ बहुत सारा खाने की कोशिश नहीं करें आप थोड़ा थोड़ा बार ब खाना खाई है विटामिन ए जो कि वैसे कि बहुत ही अच्छी चीज़ होती के लिए आंटिक अक्सिदंट होता है पर प्रेगनेंसी के दौरान विटामिन ए के हाई डोज में सप्लिमेंट्स नहीं लेने हैं उसका प्रेगनेंसी के ओपर ग्रोइंग बच्चे के ओपर दु चीज़ का स्पेसिफिकली ध्यान लिए करकिया मल्टे विटामिन में जो हलका फुल का विटामिन ए होता है वरी स्मॉल क्वांटिटी में वह चलेगा बड़ जो स्प्लिमेंट्स आते हैं वह आपको कंजूम नहीं करने हैं प्रेगनेंसी के दौरान आपको रॉइक्स भी यहीं लेने हैं यहीं की कच्छे अंडो का प्रयोग नहीं करना है भ्रॉपर ली कोुख वो تौ कर सकते हैं रह नहीं लेने है आपको प्रिगन्सी में बहुत चाहा ज me 흰δα का या रही लिए कहीं हैसा नहीं किस्कूर के लिए नहीं क bere बड़ जाता है जोन होती है और आखिर के तीन महिनों में आपको 500 एक्स्ट्रा कैलोरी की ज़रूरत रहती है नॉर्मली हम 2000 के आसपस कैलोरी कहते हैं और उसमें एड ऑन कर देते हैं तो रफली यानि कि थोड़ी जितना आप ले रहे थे पहले उससे रफली हम 10-15% एक्स्ट्रा कैलोरी लेने के ल लेंगी तो फाईदा होने के नुक्सान हो सकता है आपको धेस्ट्रा के लेड़ीज हो सकता है यानिकि प्रेगनेंसी के दौरण डेडीज हो जाना नअि सबस में उसका की बच्ते की डौत करने की ज़रूरत नहीं है नहीं तो गलारा अब का और अप्रोणतर मों रहेगा प्रिगनेंसी के दौरन अल्कोहल और स्मोकिंग का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए अगर आप एक नॉन वेजिटेजियन हैं तो उसमें भी कुछ स्पेसिफिक मौडिफिकेशन रहते हैं आपको अंडर कोक्ट यानि की कम पका हुआ या कच्छा मीट का प्रियोग बिल्कुल नहीं करना है वह पूरा प्रॉपरली पका हुआ होना चाहिए अगर आप फिश कंस्यूम करते हैं तो फिश में कुछ पर्टिकुलर फिश आपको वाइड करनी ह हैं जिन में मर्करी का लेवल स्प्रसिफिक्ली हाइज होता है जिसे कि शाके स्षड़ फिश तुना है इंका प्रेफ सब्सक्राइब करना座 इंका प्रियों करना है लिवर का प्रियोड करना है अगर आप नौन अब आते हम एफीन के उपर किई लो किफीन के हूर के जो कि हमे चाय में कोफी में चोकलेत में इस चीजों में होती है तो केफीन चाय कोफी होगा विर्म ovust हर कोई तिर रहा हम तो आप 200 mg प्रती दिन तक इसका यूज कर सकते हैं उससे अधिक यूज नहीं करना है आप इसे कैस से क्यालकुलेट करेंगे उसके लिए आपको रफ आइडिया दे देती हूँ एक कप कॉफी में रफली 100 mg केफीन होता है एक कप चाय में रफली 20-50 mg केफीन होता है एक 100 ग्राम की मिल्क बार चॉकलेट के अंदर लगपग 20 mg केफीन होता है एक 375 mg के जो कूला का क्यान होता है उसमें रफली 40-50 mg केफीन होता है तो इससे आप ये कैलकुलेट कर सकते हैं कि टोटल आप एक दिन में क्या क्या चीज़ दिखाए कफीन का इंटेक वह 200 mg रहे तो आपको कमदन से 20 mg से कम के साइड में मी儿 2 यह सब्सक्तों का आपको परिग दिन्सायमीं ध्यान रखना है मैंने बताई उनकी की जुक्त पूंट में अगर आप इसके सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद